Hello friends, welcome study with Roshan Gupta. आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं difference between Excel and Tally. Excel क्या होता है, टैली क्या होता है, कौन सा बेस्ट है, दोनों में क्या क्या जॉब्स लगती हैं, टैली में और Excel में हम क्या क्या सीखते हैं और इनका सैलरी पैकेज क्या होता है। तो सबसे पहले समझते हैं Tally. Tally is a accounting software, ये अकाउंटिंग का एक सॉफ्टवेयर है। इसके ऊपर जो सॉफ्टवेयर है वो ई आर पी नाइन पर हम सीखते हैं या फिर न्यू Tally Prime करके सॉफ्टवेयर हैं उनके ऊपर हम लोग सीखते हैं। वहीं अगर दूसरी ओर Excel की बात करें तो इसका काम होता है डेटा कलेक्शन एंड रिप्रेजेंटेशन, और ये एक तरह का माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का पार्ट है। बात की जाए कि हम टैली के अंदर क्या-क्या सीखते हैं, तो टैली के अंदर सबसे पहले हम लोग मैनेज सेल्स एंड परचेज करते हैं कि सेल और परचेज को मैनेज करते हैं। Manage payment of organisation and company, जो भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन की कैसे पेमेंट आ रही है, कैसे जा रही है, सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं। जितने भी फाइनेंशियल प्लान्स होते हैं उसमें हम लोग इंक्लूड होते हैं। और भी कई सारी चीज़ें हैं जो हम टैली के अंदर सीखते हैं। और जैसे जैसे कॉर्पोरेट सेक्टर का ग्रो हो रहा है वैसे वैसे टैली की डिमांड भी मार्केट में बढ़ रही है। दूसरी ओर Excel की बात करें तो Excel के अंदर हमें सीखना होता है पाइवट टेबल के बारे में, गोल सीक के बारे में, एच लुकअप, वी लुकअप और कंडीशनल फॉर्मेटिंग। ऐसी चीज़ों को Excel के अंदर आपको अच्छे से सीखना होता है क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है किसी भी काम को करने के लिए। अब मेन बात करते हैं हम जॉब्स के बारे में कि Excel और टैली में क्या-क्या हमें जॉब्स मिलती है। अगर हम बात करें टैली की तो टैली में हमें जॉब मिलती है अकाउंटिंग क्लर्क की, अकाउंटिंग एसोसिएट, अकाउंटिंग असिस्टेंट, इन सारी चीज़ों की जॉब आपको यहाँ पर मिल सकती है। और जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं, फाइनेंशियल बैंक्स होते हैं, उनके साथ मिलकर आप काम को कर सकते हैं। वहीं दूसरी ओर अगर Excel की बात करें तो इसके अंदर एम आई एस एग्जीक्यूटिव बन सकते हैं आप, जिसके अंदर मेनली वी लुकअप और एच लुकअप का बहुत ज़्यादा काम होता है। उसके अलावा आप फाइनेंशियल एनालिस्ट बन सकते हैं, डाटा एनालिस्ट बन सकते हैं, मार्केट रिसर्च एनालिस्ट बन सकते हैं, बिग डाटा इंजीनियर और बिग डाटा एनालिस्ट आर्किटेक्ट। आप ऐसे करके कई सारी चीज़ों को सीख सकते हैं। यहाँ आपको सिर्फ टैली या Excel सीखने से काम नहीं बनेगा, आपको एडवांस टैली या फिर एडवांस Excel तक जाना पड़ेगा। आपको अच्छे से Excel की एक एक बात को पढ़ना पड़ेगा। टैली में भी अच्छे से आपको डीप तक नॉलेज चाहिए। अगर बात की जाए इनकी सैलरी की तो इनकी स्टार्टिंग सैलरी अगर आप सीखते हैं तो अराउंड भी दस से पंद्रह हज़ार से स्टार्ट होती है, जो कि एक फ्रेशर की होती है। तो आप उसे सैलरी का पार्ट ना ही माने, क्योंकि आपका जो मेन जॉब स्टार्ट होता है वो ऑफिस में एक साल काम करने के बाद ही होता है। छः महीने आप अच्छे से सीखिए और बाकी के टाइम आप क्या करिए, अच्छे से लग कर दूसरी जगह पे काम कीजिए और सीखिए। बाकी टैली और Excel कैसे करना है कम फीस में, ये सारी चीज़ें मैंने ऊपर आई बटन की वीडियो बना रखी है। पंकज नाइन एट पे जाके आप बहुत अच्छे से इन सारी चीज़ों को सीख सकते हैं। ये वेबसाइट पे कैसे जाके इन चीज़ों को सीखना है बहुत कम पैसों में और विद हार्ड सर्टिफिकेट, वो आपको ऊपर में लिंक और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इन बातों को मैं बता दूंगा। सो फ्रेंड्स, ये थी बातें। मिलते हैं न्यू वीडियो में ऐसे ही किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में मिलते हैं।